गुड मॉर्निंग बच्चों मैं दुलार चंदास स्वागत करता हूँ आप सभी का एक नए वीडियो में हमारे यूटुब चानल स्टडी विद दुलार जियां बच्चों आप लोग देख पा रहे होंगे यह चैप्टर वन है पर्थम किरन लिखा हुआ है यह पार्ट वन है और इसका नाम है विन्ती इस बुक को देखकर आप लोग समझ गए होंगे कि यह क्लास वन की हिंदी बुक है जो सरसती सिस्व मंदिर में चलती है आज हम लोग इसकी पढ़ाई करेंगे देखिए यहाँ पर करसर जिस तरह से चलेगा उस तरह से में पढ़ते जाओंगा उसने सुरज चांद बनाया उसने तारों को चमकाया उसने रचदी धरती न्यारी फल फूलों से रचदी क्यारी पंची को तो गीत सिखाया सरसी नदियों को सरसाया तितली के हैं पंक सजाये गईया से नित दूद दुहाये उसने मानव जनम दिया है जीवन का वरदान दिया है उस इस्वर को सदा मनाओ उसे स्ने से सीस जुकाओ जहें बच्चों इसको समझ पा रहेंगे कि उसने सुरज चांद बनाया इसका अर्थ है उसने का मतलब है इस्वर को भगवान को बोला जा रहा है भगवान ने सुरज चांद बनाया उसने तारों को भी चमकाया है धरती को उसी ने बनाया है और यहाँ पे फल फूल के बगीची जो बने हुए है भगवान नहीं बनाये है पंची जो चाहाती है उसको इस्वर नहीं सिखाया है नदियों में पानी जो बहता है वो भी इस्वर नहीं किया है तितली में तरह तरह के अनेक कलर होते हैं अनेक रंग होते हैं वो भी इस्वर नहीं बनाया है गया से नित्यूद द्वाए गाय जो दूद देती है वो भी इस्वर नहीं किया हुआ है उसने मानव जनम दिया है मानव मनुस को हम लोगों को इस्वर नहीं जनम दिया है और हम लोग ये जो जीवन जीते हैं उसका बरदान भी इस्वर नहीं दिया है इसलिए उस इस्वर को हमें सदायाद करना चाहिए उसकी पूजा करना चाहिए और उसके सामने सीस जुकाना चाहिए इसके आगे ये पोयम यहाँ पर समाप्त हो जाती है और इसमें कुछ question answer भी दिये हुए है सब्दार्थ दिये हुए है रचदी मतलब बना दी, बनाई, सर्सी, तलाब, नित, रोज, स्ने, प्रेम, सीस, सीर ये question answer दिये हुए है आईए मैं आप लोगों को question answer बना के दिखाता हूँ जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे चप्टर वन का ये question answer दिया हुआ है किस ने सूरज चांद बनाया, इस्वर ने सूरज चांद बनाया इसका answer है ये किस ने धर्ती रचदी है, किस ने धर्ती रचदी है किस ने पंची को गित सिखाया, इस्वर ने पंची को गित सिखाया किस ने मानव जनम दिया है, इस्वर ने मानव जनम दिया है किस ने जीवन का वर्दान दिया है, इस्वर ने जीवन का वर्दान दिया है ये question answer यहाँ पे complete हो जाता है और इसको two number में कविता याद करने के लिए बोला गिया है आप लोग इसको पढ़ पढ़ के याद कर लेंगे three number में पढ़ें और लिखें इसको अपने copy में लिखना है और इसको पढ़ना है चांद, क्यारी, जीवन, जन, इस्वर, स्ने और चार नमबर में खाली अस्थानों को भरने के लिए बोला गिया है उसने तारों को यहाँ पर चमकाया पंची को तो गीत सिखाया यहाँ पंची भरा हुआ है उसने मानाव जनम दिया है उस इस्वर को सदा मनाओ तो यह लेसन वन, चेप्टर वन यहाँ पर पूरी तरह कंप्लिट हो जाता है इसके आगे हम लोग उसरी वीडियो में पढ़ेंगे तब तक के लिए गुडबाई